अभी हम trigonometry का 8.1 का सम नंबर 7 स्टार्ट कर रहे हैं। तो सब में इंफॉर्मेशन क्या दी हुई है वो ध्यान से देखते जाते हैं और अकॉर्डिंगली आंसर देते जाते हैं। सबसे पहले दिया हुआ है cot theta is equal to, हमारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है cot theta is equal to seven by eight, evaluate, और अब एक दिया हुआ इक्वेशन 1 और ये दूसरा सम दिया हुआ है sum number 2 cot square theta. तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, तो हमें वो लिखना पड़ेगा वो फॉर्मूला जिससे आपको क्लैरिटी आएगी। तो लिखते हैं सबसे पहले, आपको याद है वो पंडित वाला, तो आप बोलोगे सर पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। तो आप बोलोगे सर ये तो पता है, ये पहला जो है वो साइन है, दूसरा है कॉस और तीसरा है टेन। टेन का इन्वर्स करोगे तो टेन आप बोलोगे सर टेन थीटा का होगा B upon P upon B, मतलब परपेंडिकुलर अपॉन आप बोलोगे बेस। अब कॉट का लिखोगे उसका रेसिप्रोकल बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले cot theta is equal to seven by eight. तो आप बोलोगे सर एक आप छोटा सा डायग्राम ड्रॉ कर दो जिससे आपको समझने में बहुत इजी रहेगा। तो आप बोलोगे सर लिखो ए बी सी, यहाँ पे होगा 90 डिग्री। तभी आप बोलोगे सर इसमें बेस कौन सा, परपेंडिकुलर कौन सा, क्या। तो सबसे पहले हम ये एंगल सी को लेते हैं, तो हम लिखेंगे cot theta is equal to cot C is equal to seven by eight. तो आप बोलोगे सर यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि हमारा जो परपेंडिकुलर बेस क्या होगा, तो आप बोलोगे सर बेस होगा बी सी और परपेंडिकुलर क्या होगा, तो आप बोलोगे सर परपेंडिकुलर होगा ए बी। जैसे ये पॉइंट होता है उसके बाद हम कर सकते हैं, तो लिखते हैं in triangle A B C angle B is equal to 90। जैसे ये स्टेप कंप्लीट होता है by using the Pythagoras theorem हम लिख सकते हैं A C square is equal to A B square plus B C square. A C हमारे पास क्या है, तो आप बोलोगे सर ए सी तो हमारे पास है नहीं, लेकिन हमारे पास दो चीज़ है जो यहाँ लिखना पड़ेगा, हमने नहीं लिखा है। B C is equal to 7 और A B is equal to 8। आप बोलोगे सर कहाँ से लेके आए, तो यहाँ से ये पॉइंट दोनों आएंगे। उसके बाद आप बोलोगे सर ए बी की जगह आप लिखो 8 स्क्वायर, बी सी की जगह आप लिखो सेवन स्क्वायर हो जाएगा यहाँ सिक्सटी फोर, यहाँ लिखना बाकी है A C square, A C square यहाँ पे फोर्टी नाइन, टोटल करोगे तो हो जाएगा one one three, one one three. A C is equal to under root one one three. जैसे ये स्टेप कंप्लीट होता है तो आप बोलोगे सर आपके पास ए सी भी आ गया, तो आप बोलोगे सर ए सी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सोचना है तो वो होगा अंडर रूट वन वन थ्री। तो आपको बी सी क्या लिखना है और ये सबके नाम लिखना है, तो बी सी बेस होगा, हाइपोटेनियस होगा ए सी, तो यहाँ पे एच लिखा जाएगा और ए बी की जगह आप क्या लिखोगे तो परपेंडिकुलर लिखोगे। जैसे ये पॉइंट कंप्लीट होता है तो उसके बाद फर्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे। तो आप बोलोगे सर इंफॉर्मेशन गिवन में ऐसा है कि one plus sine theta into one minus sine theta upon में दिया हुआ है one plus cos theta one minus cos theta. तो आप बोलोगे यहाँ पे फॉर्मूला आपके माइंड में आनी चाहिए कि सर यहाँ तो A square minus B square हो रहा है, कैसे, ए माइनस बी और ए प्लस बी। जैसे ये होगा तो हम अप्लाई करेंगे। आप बोलोगे सर यहाँ लिखो ए स्क्वायर माइनस बी, तो हम सीधा लिखेंगे वन का स्क्वायर और sine square theta, same way one का स्क्वायर और माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। तो अभी नीचे स्टेप लिखना शुरू करते हैं, तो वन का तो वन ही रहेगा, साइन स्क्वायर की जगह हम क्या लिखेंगे, तो आप बोलोगे सर साइन स्क्वायर आपको ढूंढने के लिए पहले वो ढूंढना पड़ेगा जो हमारा बाकी है, तो हम यहाँ पे शांति से साइन स्क्वायर ढूंढ लेते हैं। तो आप बोलोगे साइन स्क्वायर के लिए सर आपको लिखना पड़ेगा साइन थीटा। आप बोलोगे सर फॉर्मूला आपने यहाँ लिखी हुई है पी अपॉन एच, तो आप बोलोगे सर पी आपका क्या होगा, तो ए बी और एच बोला तो हाइपोटेनियस वो होगा ए सी। आप बोलोगे सर यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा ए बी की जगह एट और यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा one one three. Same way cos का भी ढूंढना पड़ेगा, तो cos theta is equal to B upon H, जहाँ पे बी क्या होगा बेस, बेस आप बोलोगे बी सी और एच होगा हाइपोटेनियस ए सी। तो आप बोलोगे सर बी सी की जगह लिखो बेस की जगह सेवन और यहाँ ए सी की जगह रूट वन वन थ्री। जैसे ये स्टेप कंप्लीट होता है तो आप लिखोगे यहाँ पे साइन की वैल्यू, साइन की वैल्यू आएगी, आप बोलोगे सर लिखो eight by one one three under root Square, same way one minus seven का square under root one one three का होल स्क्वायर। सेम वे यहाँ बोला वन, इसका हो जाएगा सिक्सटी फोर और अपॉन में वन वन थ्री। सेम वे आप बोलोगे सर इसका कैसे होगा, तो हम नीचे लिखते हैं फोर्टी नाइन और वन वन थ्री। इसके बाद वाले स्टेप में एलसीएम लेना पड़ेगा, तो हम लेते हैं वो स्टेप थोड़ा बड़ा होगा तो प्रॉपर लिखते हैं। तो आप बोलोगे सर वन वन थ्री लिखो, एलसीएम यहाँ पे होगा तो one one three minus sixty four और सेम वे आप बोलोगे one one three minus forty nine. Step solve करोगे तो वन वन थ्री में से आप करोगे तो आ जाएगा forty nine, forty nine upon one one three और sixty four upon one one three. आप बोलोगे सर ये वन वन थ्री तो कट हो जाएगा ये और ये, तो हो जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन सिक्सटी फोर, वो फाइनल आंसर आएगा। इसके बाद दूसरा जो पॉइंट है, इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है वो है सेकंड, जिसमें पूछा गया है कॉट थीटा। तो कॉट थीटा का आपको पता ही है फॉर्मूला क्या होगी, तो आपको यहाँ ऊपर दिखेगा, मैं हाईलाइट से कर रहा हूँ, आप देखना। Cot theta is equal to base upon perpendicular. तो आप बोलोगे सर बेस क्या होगा, तो यहाँ पे हम लिखते हैं बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो आप लिखोगे सर बेस यहाँ पे ही हमने लिखा था, ये रहा, आप देखोगे तो ऊपर, तो बेस आपका होगा बी सी और परपेंडिकुलर आप बोलोगे तो ए बी, बी सी की जगह आप डालोगे क्या सेवन और ए बी की जगह डालोगे एट। और आपको पूछा गया था कॉट स्क्वायर पूछा गया था, पहले तो हमने कॉट की वैल्यू ढूंढी है, तो अभी पूछा गया है वो लिखते हैं cot square theta is equal to seven by eight का स्क्वायर, तो लिखेंगे forty nine upon sixty four. तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा।